आप देख रहे हैं ग्लोबल इंडिया टीवी इसके बाद मुंबई पुलिस ने मुंबई में प्रवेश द्वार दहीसर चेकनाके पर नाकाबंदी लगा कर बड़ी संख्या में कारवाही करती हुई नजर आई पुलिस मुंबई में प्रवेश करने वाले सभी वाहनों में बैठे लोगों से वैक्सीन के दोनों डोस की सर्टिफिकेट के जाच करती दिखी इसके लावा मास्क और हेलमेट कारवाही प्रमुकता से जाच की जा रही है इस मौकी पर दहीसर के सीनियर पुलस अधिकारी प्रवीन पार्टिल ने बताया कि सरकार की ओर से जारी गाइडलाइन में लोगों से कोरोना नियमों का पालन करने के लिए कहा जा रहा है सर्वजनिक स्थानों पर मास्क अनिवार कर दिया गया है जिन लोगों ने कोरोना वैक्सीन के दोनों टीके नहीं लगवाए हैं उनकी एंट्री बैन की जा रही है इसके अलावा धारा 144 का पाले नहीं करने वालों के खिलाप सख्त कदम उठाने के निर्देश दिये गए हैं मुंबई से गलोबन टीवी के लिए रोहिजय स्वाल की रपोर्ट इस तरी के सी आप पूरी खबरतारी लिया जा रहा है पुलिस को बेज़े जारी है कल राज से मुंबई में दारा 117 जारी हुई है कल से राज से 31 डिसेंबर तक जारी है तो दैसर चेकना का जो है यह मुंबई का प्रवेश द्वार है यहाँ मिरा वहिंदर वैसे ही पालगर वसई और थाना के तरब से आने वाले लोग यहां प्रवेश करते हैं मुंबई में काम दंडे के लिए आते हैं तो उनके पास दोनों डोस लिए वह वैक्सिनेशन सर्टेपीट की जरूरी है और जिनोंने दोनों डोस लिया है वो ही प्रवेश करें या जिदर उनको जाना है जर्नी करें ऐसा एक आदेश जारी हुआ है तो हम लोग चेकनाका पे जो रैंडम ली गाडिया चेक करते हैं और जिनके पास दोनों वैक्सिनेशन का सटिपेट आई के नहीं हो चेक कर रहे हैं और जो कोई विदाउड मास प्रवेश करता है उनके उपर भी कारवाई कर रहे हैं